अंडा और लस्सी एक साथ खाने से क्या होता है? क्या एक साथ खाना सही है? अंडा और लस्सी एक साथ खा सकते हैं। दोस्तों, अक्सर बहुत से लोगों के मन में एक सवाल रहता है कि अंडा और लस्सी एक साथ खाने से क्या होता है? क्या एक साथ खाना सही है? और आज के इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे। आप बस वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आइए वीडियो को शुरू करें। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो अंडा एक प्रोटीन से भरपूर खाद्य पदार्थ है, जबकि लस्सी में प्रोबायोटिक्स और कैल्शियम होता है। ये दोनों अपने अपने हिसाब से सेहत के लिए अच्छे हैं, लेकिन क्या इनका साथ में सेवन करना सही है? कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है कि अंडा और लस्सी एक साथ खाने पर पेट में पाचन की दिक्कत हो सकती है, क्योंकि अंडा शरीर में गर्मी पैदा करता है, जबकि लस्सी ठंडी होती है। इन दोनों का एक साथ सेवन करने से पेट में अपच या गैस की समस्या हो सकती है। आयुर्वेद में खाद्य पदार्थों को उनके गुणों के आधार पर वर्गीकृत किया गया है। आयुर्वेद के अनुसार कुछ फूड कॉम्बिनेशन शरीर पर नकारात्मक असर डाल सकते हैं। अंडा और लस्सी को विरुद्ध आहार माना जाता है, यानी ये एक साथ खाने पर शरीर में विषैले तत्व पैदा कर सकते हैं, जिससे स्किन प्रॉब्लम्स, एलर्जी या पेट की समस्याएं हो सकती हैं। अब बात करते हैं डॉक्टरों और न्यूट्रिशनिस्ट से कि उनका इस बारे में क्या कहना है। हमें हमेशा अपने खानपान को बैलेंस करना चाहिए। अंडा और लस्सी दोनों ही सेहतमंद होते हैं, लेकिन इन्हें एक साथ न लेना बेहतर होता है। दोनों के पाचन के तरीके अलग होते हैं, जिससे पेट की समस्या हो सकती है। इसलिए इन्हें अलग-अलग समय पर लें। तो दोस्तों, कुल मिलाकर अंडा और लस्सी एक साथ खाने से बचना चाहिए। अगर आप दोनों का सेवन करना चाहते हैं तो बेहतर होगा कि इन्हें कुछ घंटों के अंतराल पर लें। इस तरह आप दोनों के पोषक तत्वों का फायदा बिना किसी दिक्कत के उठा सकेंगे। उम्मीद है कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके पास ऐसे ही कोई सवाल है तो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। हम जल्द ही मिलेंगे एक और दिलचस्प वीडियो के साथ। तब तक स्वस्थ रहें, खुश रहें।